नमस्कार, मैं Dr. minal Rajurkar। आज हम इस वीडियो में एक भारतीय चित्रकार के बारे में बात करेंगे जिनका नाम है Madhav Satwalekar। Madhav Satwalekar यह एक ख्यातनाम भारतीय चित्रकार थे। इनका जन्म 1915 में लाहौर में हुआ था, जो आज पाकिस्तान का हिस्सा है। इनका मृत्यु 16 जनवरी 2006 में अहमदाबाद में हुआ। तब ये 90 वर्ष के थे। इनके पिता का नाम पंडित Shripad Satwalekar था। यह भी एक साहित्यकार, चित्रकार और फिलोसोफर थे। इनका लाहौर में स्टूडियो था। Madhav Satwalekar जब 3 साल के थे तब इनका पूरा परिवार औंध में, जो कि महाराष्ट्र का भाग है, वहाँ स्थलांतरित हुआ। वो साल 1918 था। औंध में स्थलांतरित होने के बाद माधव जी का बचपन अब एक मराठी माहौल में गुजरने लगा। औंध में एक संस्थान थी जो राजाओं के अंतर्गत थी। ये राजा कला प्रेमी थे और वहाँ बहुत से कलाकार अपनी कला राजा को दिखाने के लिए आते थे। उन कलाकारों में धुरंधर, बाबूराव पेंटर जैसे भी कलाकार थे। वो कलाकार राजा जी को जब भी मिलने आते थे तब पंडित Shripad Satwalekar जी से मिलने उनके घर आते थे। फिर इनमें कला के बारे में बातचीत होती थी, जिसका प्रभाव माधव जी के मन पर पड़ा। इसी के साथ माधव जी के दादाजी भी चित्रकार थे, उस कारण उनके संस्कार माधव जी पर हुए। इस तरह माधव जी कला के माहौल में पले बढ़े। 1932 में इन्होंने मैट्रिक पास की और फिर 1934 में Sir J J School of Art में इन्होंने दाखिला लिया। बाद में 1937 से 1940 तक यूरोप, इटली, लंदन, Paris जैसी जगहों पर इन्होंने चित्रकला का प्रशिक्षण लिया। वहाँ श्वाब, बास्तियानिन जैसे नामवंत गुरुओं का इन्हो-, इनको मार्गदर्शन मिला। लेकिन 1940 में दूसरे महायुद्ध की शुरुआत होने के कारण ये भारत वापस आए। कुछ साल बाद मतलब 1949 में ये अफ्रीका गए। अफ्रीका का प्राकृतिक सौंदर्य तथा वहाँ के लोगों का उन्होंने चित्रण किया और वहाँ चित्र प्रदर्शनी भी की। फिर 1950 में शाकुंतल, रामायण जैसे पौराणिक कथाओं पे इन्होंने चित्रण किया, पर इनका इसमें मन नहीं लगा।
सातवळेकर और बोरकर जी ने मिलकर इंडियन आर्ट इंस्टीट्यूट नाम की एक कला संस्थान 1954 में बम्बई में शुरू की। सातवळेकर जी 1960 से लेकर 1969 तक फेडरेशन ऑफ आर्ट इंस्टीट्यूट के तथा 1962 से लेकर 1968 तक बॉम्बे आर्ट बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के अध्यक्ष रहे। उसके बाद 1969 से लेकर 1975 तक महाराष्ट्र राज्य कला संचालनालय के संचालक पद को इन्होंने संभाला। इनके जीवन में एक महत्वपूर्ण योगदान रहा, वो है भूलाभाई मेमोरियल इंस्टीट्यूट का। 1954 से 1969 तक लगभग 15 साल इन्होंने यहाँ गुजारे। इनका भूलाभाई मेमोरियल इंस्टीट्यूट में एक स्टूडियो था, वहाँ वो काम करते थे। ये इंस्टीट्यूट जो कि बम्बई में था, ये एक कला केंद्र था। यहाँ हुसैन गायतोंडे, बी प्रभा जैसे कलाकारों को भी, चित्रकारों का भी स्टूडियो था तथा नाट्य, नृत्य, संगीत, शिल्प आदि कलाओं के भी यहाँ वर्ग होते थे, यहाँ सिखाया जाता था। इन सभी के कारण वहाँ का माहौल कला से अभिमंत्रित था। राव बहादुर धुरंधर, आबालाल रहमान, बाबूराव पेंटर, त्रिदांत, ये जो आर्टिस्ट थे, ये पंडित Shripad Satwalekar मतलब Madhav Satwalekar जी के पिताजी इनके समकालीन थे तथा गोपाल देउस्कर, ज the Gondhalekar, M R Achrekar, Chavda, K K Hebbar, M S Joshi, प्र अ धोंड आदि जो कलाकार थे, यह Madhav Satwalekar जी के समकालीन कलाकार थे। माधव जी ने लगभग दस साल जाहिरात कंपनियों के लिए चित्र बनाए। 1945 में इन्होंने अपने चित्र की ताज आर्ट गैलरी Mumbai में पहली प्रदर्शनी की। माधव जी का मानना था कि एक उत्तम चित्र के लिए विषय से ज़्यादा आकार और रंग महत्वपूर्ण होते हैं और चित्रकला यह आनंददायी कला है। इसी कारण उनके चित्र में रंग ज़्यादा तजलदार दिखाई पड़ते हैं और इनकी चित्र की विशेषता यह है कि इनके चित्र का रेखाटन यह नीले रंग से होता है। इम्प्रेशनिस्ट चित्रकारों का प्रभाव इनके कामों पे कुछ काल तक दिखाई पड़ता है। इनके चित्र विषय के बारे में बात की जाए तो ज़्यादातर प्राकृतिक चित्रण मतलब लैंडस्केप, व्यक्ति चित्रण मतलब portraits दिखाई पड़ते हैं। इनके चित्रों में ग्रामीण जीवन यह भी एक विषय दिखाई पड़ता है, जिसमें इन्होंने मांडू मतलब मांडवगढ़ के चित्रों पर बहुत सारी मतलब दो से तीन चित्र प्रदर्शनी की हुई है तथा गुजरात, राजस्थान मतलब सौराष्ट्र के ऊपर भी इन्होंने चित्र बनाए हैं। व्यक्ति चित्रण में इन्होंने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उपराष्ट्रपति डॉक्टर राधाकृष्णन, एडमिरल कटारी, सेनापति जनरल राजेंद्र सिंह, लोकसभा के पहले सभापति श्री मावळकर इनके चित्र बनाए। माधव जी ने ज़्यादातर तैल रंग और जल रंग के माध्यम में काम किया है। ये एक साथ पाँच से छः चित्र में काम करते थे, जिससे तैल रंग के उपयोग के कारण उसको सूखने में थोड़ा वक्त मिल जाता था। इनके कुछ चित्र इस प्रकार है। माधव जी का जीवन की तरफ देखने का दृष्टिकोण बहुत ही सकारात्मक था और वही उनके चित्रों में हमें दिखाई पड़ता है और उन्होंने जीवन के अंत तक उसी उत्साह के साथ चित्र की निर्मित की। तो आज हमने Ek Kalakar इस सीरीज़ में Madhav Satwalekar जी के कला के बारे में जाना। इसी तरह आगे अन्य कलाकारों के बारे में जानने के लिए आप इस चैनल के साथ जुड़े रहिए और इस वीडियो को लाइक करें, share करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन नए वीडियो का आपको मिले। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नए कलाकार के साथ। धन्यवाद।
Press the bell icon to get our new videos.